हेलो दोस्तों नमस्कार। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGNOU की 16 अपडेट्स के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे रिजल्ट की अपडेट के बारे में बात करेंगे, आपके जो है टेंटेटिव डेट शीट जो है उसमें चेंजेस किए गए हैं उसके बारे में बात करेंगे, Study Material, Assignment submission की गाइडलाइन, Practical, Counseling, सारी अपडेट्स हैं। तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करिएगा, स्किप मत करिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर लीजिए, क्योंकि Practical कंपलसरी होता है, आप लोगों को भी पता है। क्लासेस कंपलसरी नहीं बट Practical कंपलसरी है, और Counseling अगर आप कर लेते हैं तो आपको कोर्स कंप्लीट करने में आसानी होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करके, अगर आप चैनल पर पहली बार आए IGNOU के सभी ऑफिशियल अपडेट के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और सभी सोशल मीडिया का लिंक डिस्क्रिप्शन में इंस्टेंट अपडेट के लिए फॉलो कर सकते हैं। तो बेसिकली जैसा कि आपको पता है, IGNOU को जून 2022 टर्म एग्जामिनेशन का जो है रिजल्ट डिक्लेयर कर रही है और उसकी सत्रहवीं अपडेट फिर से एक बार और जारी कर दी गई है। तो इस अपडेट को चेक करिए, इसमें काफ़ी सारे और रिजल्ट ऐड किए गए हैं, पब्लिश किए गए हैं, जिनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ था, तो वो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जिनका रिजल्ट नहीं आया है तो घबराने वाली बात नहीं है, फाइनल अपडेट नहीं है, सत्रहवीं अपडेट, इसके बाद दो चार अपडेट छः अपडेट और भी आएगी तो उसमें आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, तो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है, IGNOU ने फिर से टेंटेटिव डेट शीट जो जारी की थी दिसंबर 2022 टर्म एग्जामिनेशन के लिए, उसको जो है उन्होंने रिवाइज किया है। रिवाइज मीन्स इसमें कुछ सब्जेक्ट ऐड कर दिए हैं, कुछ सब्जेक्ट ऊपर नीचे कर दिए हैं, बड़ा मेजर चेंजेस नहीं है। दो दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, तीन जनवरी 2023 तक चलेगा। इसी के बीच में चेंजेस किए गए हैं, चार से पांच सब्जेक्ट ऊपर नीचे, बहुत मेजर चेंजेस नहीं है। अगर कोई चेंजेस होगा तो मैं बताऊंगा, और एक बार अपना जो है डेट शीट फिर से चेक करके उस हिसाब से तैयारी करें। कोई अपडेट आएगी इसकी नेक्स्ट तो फिर अपडेट आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट अपडेट है डिफरेंट रीजनल सेंटर्स, जैसे कि बहुत सारे Practical होते हैं और Practical कंपलसरी होते हैं। Practical आप मिस नहीं कर सकते, नहीं तो उसमें आप फेल हो जाओगे। अगर आप क्लास मिस करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्लास कंपलसरी IGNOU में नहीं होती किसी भी प्रोग्राम के लिए। केवल Practical बेस्ड जितने भी प्रोग्राम होते हैं उसके Practical कंपलसरी होते हैं और Assignment जमा करना कंपलसरी होता है। और Practical के गाइडलाइन भी आ रहे हैं, Counseling की गाइडलाइन जो रिसेंटली एडमिशन हुए हैं उनके Counseling की गाइडलाइन आ रही है। तो और जो आपका Study Material भेजा जाता है वो आपके रीजनल सेंटर पर रिटर्न होकर जाता है या फिर रीजनल सेंटर से डिस्ट्रीब्यूट होता है, उसकी लिस्ट आती है। सारा चीज़ आपको आपके रीजनल सेंटर से पता चलता है। तो पहला रीजनल सेंटर है जो है त्रिवेंद्र रीजनल सेंटर, जिन्होंने बी एड एडमिशन Counseling जनवरी बाईस का जो है सीट मैट्रिक्स, मेरिट लिस्ट और जो है उनका वेटिंग लिस्ट का लिस्ट जारी किया है। तो आप इसमें देख लीजिए जो भी त्रिवेंद्रम रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है। नेक्स्ट अपडेट जो है नोएडा रीजनल सेंटर की तरफ से है। नोएडा रीजनल सेंटर ने BSc practical schedule study centre zero seven one zero seven Maharaja Agrasen college का जो है जारी किया है, तो इसमें आप देख लीजिए। और, और दूसरा अपडेट है पीजीडीएलएन जो है टर्म एंड एग्जामिनेशन का जो है यहाँ पे जून 2022 का जो शेड्यूल जारी किया है Practical का। तो ये दोनों जो है काफ़ी कंपलसरी है, खासकर बीएससी का और ये जो Practical बेस रहते हैं जैसे कि मैं पहले भी बताया, तो जरूर अटेंड करें, ठीक है। और नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है पोर्ट ब्लेयर रीजनल सेंटर की तरफ से है। पोर्ट ब्लेयर रीजनल सेंटर ने सीट सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी की है बीएड की, तो इसमें आप देख लीजिए कल ही जारी कर दी गई थी। तो जो भी स्टूडेंट हैं पोर्ट ब्लेयर रीजनल सेंटर के जरूर देखें। नेक्स्ट अपडेट है रांची रीजनल सेंटर की तरफ से गूगल फॉर्म जारी किया गया है। Practical जो है नवंबर में हेल्ड किए जाएंगे, likely to be held zero five zero three study centre code दिया गया है। तो इसमें जो भी स्टूडेंट हैं इस गूगल फॉर्म को फिल कर लें। नीचे ये लिंक दिया गया है गूगल फॉर्म का, इसको भर के अपना जो है जो है रजिस्ट्री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल जो वहाँ पे हो जाए, लिस्ट में ऐड हो जाए, ताकि आप मिस ना करें अपना जो है Practical. ठीक है, नेक्स्ट अपडेट है जो आपके सहरसा रीजनल सेंटर की तरफ से, सहरसा रीजनल सेंटर ने शेड्यूल जारी किया है practical exam B C A and C I T for June twenty twenty। जितने भी Practical अभी हो रहे हैं जून twenty twenty two term examination के लिए ही हो रहे हैं, तो आप उसको ही ध्यान में रख के समझिए। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट हैं जो है सहरसा रीजनल सेंटर के यहाँ पे इनरोल्ड, वो सारे जो है B C A C I T के Practical के लिए अपना लिस्ट देखें। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट है जयपुर रीजनल सेंटर की तरफ से शेड्यूल जारी किया गया है P G D L A N programme के लिए। तो यहाँ पे देखिए Counseling का शेड्यूल जारी किया गया है। तो Counseling कंपलसरी होता है, आपको कोर्स कंप्लीट करने में बहुत ही आसानी हो जाती है, जो कि शुरू हो रहा है अठारह दस से। ठीक है, तो अठारह दस से शुरू होकर बीस तक चलेगा, एक तो हो चुका है, उन्नीस को होएगा, फिर आपका जो है बीस को होएगा। तो किसी भी में आप अगर अटेंड नहीं कर पाए हैं तो अटेंड कर लीजिए, कैसे कंप्लीट करेंगे वो शुरुआती से बताएंगे तो आपको आसानी होगी समझने में। नेक्स्ट अपडेट है जोधपुर रीजनल सेंटर की तरफ से Practical का शेड्यूल जारी किया गया सीपीएलटी का। तो सीपीएलटी एक प्रोग्राम है सर्टिफिकेट का, उसका जो है Counseling का शेड्यूल जारी किया गया। रिसेंटली जिन्होंने एडमिशन लिया है सीपीएलटी प्रोग्राम कैसे कंप्लीट करेंगे, Counseling में यही सारी चीज़ें बताई जाएंगी, तो जरूर अटेंड करें जो भी जोधपुर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है। अदर रीजनल सेंटर के भी हैं तो लिंक अवेलेबल है, तो आप अटेंड कर सकते हैं। आपको अगर सीपीएलटी प्रोग्राम में एडमिशन लिया तो आपको वो जानकारी मिल जाएगी। नेक्स्ट अपडेट है कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से काफी इंपॉर्टेंट अपडेट है Study Material को रिगार्डिंग। Study Material जो है हेडक्वार्टर से उनको भेजा गया है, हेडक्वार्टर जो IGNOU मैदान गढ़ी में है न्यू दिल्ली में, वहां से भेजा गया है। उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा मंडे टू फ्राइडे ग्यारह से चार के बीच में। अपना ओरिजिनल आईडी कार्ड लेके जाइए, वहां से अपना Study Material रिसीव कर सकते हैं जो भी स्टूडेंट जो है Study Material लेना चाहते हैं अपना, तो वहाँ पे जाइए और अपना जो है आपका Study Material अवेलेबल रहेगा तो वहाँ पे आपको दिए दे दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट जो है मदुरई रीजनल सेंटर की तरफ से वहाँ पे शेड्यूल जो जारी किया गया है एमएपीसी का प्रोजेक्ट्स इंटर्नशिप वर्चुअल मोड में, तो ये जरूर देखें, ये इंपॉर्टेंट है। और साथ में साथ बीएड का जो है लिस्ट भी जारी किया गया है। दूसरी अपडेट में मैं आपको बताऊं, पीछे बैक में जाने पे आपको मिल जाएगा, यहाँ पे बीएड का मेरिट लिस्ट भी जारी किया गया है। तो दोनों चीज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं, उसको आप देख सकते हैं और ये बिल्कुल मिस मत करें जो Practical एमएपीसी का है। ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करके जो है वर्चुअली जो है ज्वाइन करके अटेंड जरूर करें इसको। नेक्स्ट अपडेट है चेन्नई रीजनल सेंटर की तरफ से मेरिट लिस्ट जारी किया गया है बीएड का और सीपीएलसी सीपीएलटी Practical का शेड्यूल जारी किया गया है और एमएससी डीएफएसएम जो है उसका भी यहाँ पे टर्म एंड Practical का जो है शेड्यूल जारी किया गया है। तो तीन चीज़ें, तीन नोटिफिकेशन है चेन्नई रीजनल सेंटर की तरफ से। जो भी चेन्नई रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है प्लीज़ विजिट there और अपना जो है Practical मेरिट लिस्ट और जो भी चीज़ें हैं वहाँ अटेंड करें। नेक्स्ट अपडेट जो है कोचिन रीजनल सेंटर की तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट जारी किया गया है। यहाँ पे दिसंबर twenty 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 two term examination के लिए Assignment सबमिशन का गूगल फॉर्म जारी कर दिया गया है। तो ये गूगल फॉर्म आप जो है भर के अपना सबमिट करिए, अपना जो भी जो Assignment कंप्लीट कर लिए हैं यहाँ पे आप सबमिट कर सकते हैं। और सबमिट करना बहुत ही आसान होता है। कैसे सबमिट करना है थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान देना है। सौ एम के अंदर आप अपना मैक्सिमम साइज जो है पीडीएफ कन्वर्ट कर लीजिए। पीडीएफ फाइल का नाम कैसे रखना है, इस तरीके से नाम रखेंगे। फ्रंट पेज क्या रहेगा, सारी चीज़ रहेगा। ईमेल डालना है, इनरोलमेंट नंबर डालना है, प्रोग्राम सेलेक्ट करना है यहाँ पे, और यहाँ पे अपना नाम डालना है as per registration, mobile, study centre select करते हुए यहाँ पे नीचे और जो है किस मीडियम में आप जो है एडमिशन लिए वो सबमिट करिए और अपना यहाँ पे जो है फाइल अपलोड करके और यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन पे क्लिक करिए और सबमिट कर दीजिए। बस इतना ही करना है और ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। तो अपना ज़रूर सबमिट करें और जो है मैं अपडेट देता रहता हूँ, आप आपको मिल जाएगी नेक्स्ट और कोई रीजनल सेंटर। और जिन रीजनल सेंटर का जो Practical सॉरी दिसंबर 2022 के लिए Assignment सबमिशन का गाइडलाइन नहीं आया है वो बाई हैंड अपने रीजनल सेंटर पर सबमिट करें। नेक्स्ट अपडेट है दरभंगा रीजनल सेंटर की तरफ जो है इंडक्शन मीटिंग फॉर असाइन जो है मैनेजमेंट प्रोग्राम, मैनेजमेंट प्रोग्राम के लिए जो है इंडक्शन मीटिंग जारी किया गया है। और साथ ही साथ इंडक्शन मीटिंग है बीसीए प्रोग्राम्स के लिए और एलिजिबल स्टूडेंट जो है एमईडीयू के लिए M E S P one zero zero one dissertation viva June twenty twenty के लिए तीन नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो ये जो भी स्टूडेंट है दरभंगा रीजनल सेंटर से जरूर यहाँ पे देखें और अपना जो है Practical और वाइबा इंडक्शन मीटिंग जो भी अटेंड करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, बिल्कुल मिस मत करिएगा। नेक्स्ट अपडेट है दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर की तरफ से ऑफलाइन टर्म एग्जामिनेशन पीजीडीएलएन के लिए जारी किया गया है। इसमें स्टडी सेंटर भी मेंशन किया होगा क्योंकि ऑफलाइन हो रहा है तो वहाँ पे जाके आपको Practical अटेंड करना पड़ेगा। तो RC Delhi 3 के जो भी पीजीडीएलएन के स्टूडेंट हैं यहाँ पे विजिट करें। नेक्स्ट अपडेट है देवघर रीजनल सेंटर की तरफ से। देवघर रीजनल सेंटर ने इंडक्शन इंडक्शन मीटिंग जारी की है certificate programme of newly enrolled student जो है। तो सर्टिफिकेट के लिए यहाँ पे जितने भी न्यूली इनरोल्ड स्टूडेंट हैं वो यहाँ पे अपना जो है इंडक्शन मीटिंग अटेंड कर सकते हैं। तो ये अटेंड करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। ऑनलाइन अटेंड करना है उन्नीस अक्टूबर हालांकि हो चुका है, अगर यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट अटेंड किए होंगे तो तीन से चार के बीच आज ये इंडक्शन मीटिंग था, कल ही नोटिफिकेशन आया था, तो यहाँ पे लाइव अवेलेबल रहेगा तो आप भी उसको भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट है जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है RC Hyderabad ने कोलैब किया है जो है मैजिक बस इंडिया फाउंडेशन की आ, के साथ। वहाँ पे एक मेगा प्लेसमेंट ड्राइव चलाई जा रही है। तो यहाँ से आप जो है ये आ, देख सकते हैं, इनसे कांटेक्ट करके डिटेल में जानकारी ले सकते हैं। तो हैदराबाद के जो भी एरिया के स्टूडेंट हैं वहाँ पे यहाँ पे जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और ये यहाँ पे भाग ले सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट थे आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो आप जो है यहाँ पे जो भी सवाल है कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में के पूछ सकते हैं। और ये सारे अपडेट्स अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। वीडियो को अगर पसंद आई तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।